बिना हाथ लगाए हुए आपने कभी इस तरह से रोटी बनाने के लिए आटा गूँथे हैं? बिना मिक्सर मशीन, बिना सिलबट्टे के आपने कभी बहुत सारे मसाला को पेस्ट बनाया है? ऐसे ही कुछ छोटे छोटे ज़बरदस्त tips आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। उम्मीद करती हूँ tips काम आएगा। पहला जो tips है, एक बर्तन थाली ले लिया है। थाली में थोड़ा सा आटा लेने के बाद जिस आटे से हम रोटी बनाते हैं ना, गूँथ कर लेते हैं, उस गूँथे हुए आटों को इस तरीके से थाली के ऊपर बिछे लिए हैं। फिर देखिए एक ग्लास की मदद से इस तरीके से मैं छोटे-छोटे करके काट कर ले रही हूँ। कई बार रोटी बनाने के समय क्या होता है, रोटी का जो लेची आटा होता है ना, कई आटा बड़ा या छोटा हो जाते हैं। इसके दौरान हमारा जो रोटी है ना, वो भी छोटा बड़ा हो जाते हैं। इस तरीके से अगर आप करेंगे ना रोटी बनाने के लिए लेची, तो देखिएगा आपका जो आटा है ना, रोटी है, एकदम एक समान बनेगा, छोटा या बड़ा नहीं होगा। कई बार पूरी सब्जी कोई भाजी बनाते हैं, जो ऑयल बच जाते हैं ना, एकदम से गंदा हो जाते हैं। दूसरी बार जब हम इस ऑयल से खाना बनाएंगे ना, तो इसके अंदर छोटे-छोटे जले हुए पार्ट रहते हैं, जिसके कारण हम बीमार पड़ते हैं। तो एक छन्नी ले लीजिएगा, छन्नी में थोड़ा सा टिश्यू पेपर ले लीजिएगा। फिर अब इस तरीके से ऑयल को छान कर लेंगे ना, जो जले हुए पार्ट है वो ऑयल में नहीं गिरेगा, टिश्यू में ही रह जाएगा। छन्नी से अगर छानते ना, तो छोटे-छोटे जो काले-काले एकदम से जले हुए पार्ट था वो ऑयल में गिर जाते हैं। तो देखिए मैं छान कर आप लोगों को टिश्यू दिखा रही हूँ, कितना सारा गंदगी था फ्रेंड ऑयल में। तो ये छोटा सा tips आप भी अप्लाई करके देख सकते हैं। अगला जो tips है फ्रेंड, अंडा को लेकर। अंडा तो हम सभी लोग ही खाते हैं। कई बार क्या करते हैं, अंडे को एक दो बार नॉर्मल तरीके से धोने के बाद उसको बॉईल करके ले लेते हैं, लेकिन अंडे का छिलके में ना फ्रेंड बहुत सारा गंदगी लगे हुए रहते हैं। कई बार पॉटी लगे हुए रहते हैं मुर्गी का। इसके लिए ना एक काम कीजिएगा, जब भी हम अंडा बॉईल करेंगे ना, एक बर्तन में पानी डालकर अंडा को आप दे दीजिएगा उस पानी में, फिर थोड़ा सा नमक उस पानी में डाल दीजिएगा। फिर हाथों की मदद से अंडे का अच्छे तरीके से क्लीन कर लीजिएगा। बाहर अंडे के छिलके में कोई गंदगी है, पॉटी लगा हुआ है, वो एकदम से चला जाएगा। फिर आप अंडों को पानी से बाहर निकल कर बॉईल कर लीजिएगा, तो बीमार नहीं पड़ेंगे। लहसुन छीलना बहुत ही ज़्यादा झंझट वाला काम होता है, तो चुटकियों में हम किस तरीके से लहसुन के छिलका जो है ना छील सकते हैं।
आप एक चाकू ले लीजिए और लहसुन को इस तरीके से लंबाई से बीच में से काट लीजिएगा। देखिए इस तरीके से दो टुकड़ा करके हम सारे लहसुन को काट लेंगे। इससे क्या होगा ना, लहसुन का जो छिलका है फ्रेंड एकदम से अलग हो जाएगा। देखिए मैं सारे लहसुन को बीच में से काट कर इस तरीके से अलग करके दिखा रही हूँ। देख सकते हैं छिलका जो है कितना बढ़िया तरीके से अलग हो रहा है। नाखून यूज़ करने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगा और कम समय में आप बहुत सारा लहसुन को इस तरीके से छील सकते हैं। अगला जो tips है आटा को लेकर, रोटी तो हम सभी लोग ही खाते हैं। महिला को कई बार हाथ कट जाते हैं, हाथ जल जाते हैं, तो बिना हाथ लगाए हुए एक ग्लास की मदद से हम बहुत ही बढ़िया तरीके से आटे को गूँथ सकते हैं। कई बार हम गर्म पानी से आटे गूँथते हैं ना, देखिए मैं गर्म पानी डाल दिया है, हमें कुछ टाइम वेट करना पड़ता है आटा ठंडा होने के लिए। लेकिन एक ग्लास लेकर अगर आप आटा को बीच में से गोल गोल ग्लास घुमाएंगे ना, तो देखिएगा आपका आटा जो है इतना बढ़िया नरम कर कर गूँथ गूँथना हो जाएगा, जिसके कारण आप जब भी इस आटा से रोटी बनाएंगे ना, रोटी एकदम से सॉफ्ट बन, बनेगा। देखिए कितना बढ़िया तरीके से हमारा जो आटा है अभी भी गर्म है, लेकिन वेट करने की ज़रूरत नहीं है। एकदम से रोटी बनाने के लिए हमारा आटा जो है हमने गूँथ लिए हैं बहुत ही आसान तरीके से और बिना हाथ लगाए हुए। देखिए एकदम से ग्लास भी हमारा क्लीन है। तो ये छोटा सा tips अच्छे लगे तो आप भी अप्लाई करना। आपको ठंडा करने की ज़रूरत नहीं है आटा, गरम आटा आप आसानी से गूँथ पाएंगे। अगला जो tips है फ्रेंड, कई बार होता है थोड़ा सा ही मसाला हमें करना होता है, अगर मिक्सर मशीन में देंगे तो नहीं होगा, सिलबट्टा में कई बार मन नहीं करता है, तो इस तरीके से एक बोतल ले लीजिएगा। कोई भी बोतल नीचे वाला पार्ट समान होना चाहिए। और देखिए बोतल को मैंने ऊपरी वाला हिस्सा काट कर ले लिया है। थोड़ा सा लहसुन, थोड़ा सा मैंने हरा मिर्च को डाल दिया है। आप चाहें तो यहाँ पर प्याज भी इस तरीके से पेस्ट बना सकते हैं। जो हमारे घर में रोटी बनाने के लिए बेलन होते हैं ना, बेलन की मदद से इस तरीके से हम अगर बारी देंगे ना, जो लहसुन है और हमारा जो मिर्च है एकदम से पेस्ट बनकर तैयार हो जाएगा। देखिए मैं एक कटोरी में आप लोगों को डाल कर दिखा रही हूँ, हाथ लगाने की भी ज़रूरत नहीं है, सिलबट्टा या मिक्सर मशीन की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगा। छो थोड़ा सा अगर मसाला आपको पेस्ट करना हो, ये tips का यूज़ कर सकते हैं। रोटी तो हम सभी लोग ही बनाते हैं। रोटी बनाने के बाद हमारा जो तवा गरम रहते हैं ना, कई बार हम यूज़ नहीं करते हैं गरम तवा को, लेकिन बरसात में देखा जाता है जो जीरा है, धनिया है, वो वाइट जैसा हो जाता है, फंगस आ जाते हैं। अगर हम इस तरीके से गरम तवा के ऊपर रख कर हिलाएंगे ना, तो हमारा जीरा ख़राब नहीं होगा, कीड़ा नहीं लगेगा।
अगला जो tips है फ्रेंड, हम सभी लोग ही तो सोयाबीन खाते हैं। कई बार होता है क्या, हमारे जो घर में गैस के दोनों चूल्हे हैं, खाना बना रहे हैं और सोयाबीन को हम किस तरीके से बिना गैस जलाए, बिना गर्म पानी की मदद से इसको बॉयल कर सकते हैं। हाँ फ्रेंड, बॉयल जैसा ही नरम सॉफ्ट हो जाएगा। इसके लिए एक बर्तन में मैंने पानी में, नॉर्मल पानी में नमक डाल दिया है। फिर नमक वाला पानी में हम सोयाबीन को 10 मिनट के लिए भिगो कर रख देंगे। देखिएगा आपका जो सोयाबीन है ना, वो दो गुना फूल जाएगा। 10 मिनट बाद देख सकते हैं फ्रेंड, बिना गैस जलाए, बिना हमें गर्म पानी यूज़ किए हुए ही सोयाबीन को हम कितना बढ़िया तरीके से सॉफ्ट बना सकते हैं। एकदम से नरम हो गया है। फिर इसको पानी निकल कर हम इसको पका सकते हैं। तो ये छोटा सा tips अगर आप लोगों को काम आए तो ज़रूर अप्लाई करके देखिएगा। अगला जो tips है फ्रेंड, कई बार हम सरसों का तेल में कोई सब्जी तरकारी बनाते हैं ना, सरसों का तेल का जो स्ट्रॉन्ग गंध है सब्जी में रह जाते हैं। तो इसके लिए ना थोड़ा सा एक काम कीजिएगा, सरसों का तेल अगर अच्छे तरीके से गर्म नहीं होगा तो एक गंध रहेगा। इसके लिए सरसों का तेल में थोड़ा सा नमक डालकर हिला लीजिएगा। फिर देखिएगा कोई सब्जी या तरकारी में सरसों का तेल का स्ट्रॉन्ग गंध नहीं रहेगा। अगला जो tips है फ्रेंड, परवल का सब्जी तो हम सभी लोग ही खाते हैं। कई बार परवल का सब्जी बनाने के समय अगर इसको भाजी करेंगे ना तो बहुत सारा ऑयल हमें लगेगा और टाइम भी लगेगा। इसके लिए आप परवल का सब्जी इस तरह से काट कर थोड़ा सा नमक और थोड़ा सा हल्दी अच्छे तरीके से लगाने के बाद 10 मिनट रेस्ट में रख दीजिएगा। 10 मिनट रखने से ना पानी छोड़ने लगेगा। फिर इस तरीके से पानी निचोड़ कर आप इसको फ्राई कर लीजिएगा। सब्जी बनाने के लिए कम ऑयल में हो जाएगा और गैस खर्च भी कम होगा, जल्दी ही पक जाएगा। अच्छे लगे तो छोटे-छोटे tips तो ज़रूर अप्लाई करना और मुझे सपोर्ट ज़रूर करना।